नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम खजूर के रोल बनाकर तैयार करेंगे। हमने खजूर इस ब्रांड की ली है, सौ परसेंट नेचुरल प्रोडक्ट है। आधा किलो खजूर लेकर हम उसके बीज निकाल लेंगे। हमने सभी बीज निकाल लिए हैं। इस तरह से हम इसके बीज निकालेंगे। सभी बीज निकालकर हम बीज को अलग कर देंगे। इस तरह से चाकू की हेल्प से हमने सभी बीजों को खजूर से अलग कर लिया है। अब हम एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें डालकर इनको मोटा मोटा पीस लेंगे। इसमें मिक्सी ख़राब होने के भी चांस रहते हैं, इसीलिए धीरे धीरे करके मोटा मोटा ही इसको पीस लें। अब हम इसको मिक्सी में पीसेंगे। हमने इस पर ढक्कन लगा लिया है, हमने इनको पीस कर निकाल लिया है। अब हम इसको एक तरफ रख देंगे। khajur ki mithai शुगर के मरीज भी खा सकते हैं। इसमें हमने डेढ़ सौ ग्राम ड्राई फ्रूट लिए हैं जिनको काट लिया है। अब हम गैस पर एक कढ़ाई रखकर उसमें khuskhus को भून लेंगे। इसको हम कलर बदलने तक रोस्ट करेंगे। अच्छी तरह से रोस्ट करके हम इसको कढ़ाई में से निकाल लेंगे। जब तक ये कलर नहीं बदलती तब तक हम इसको भूनते रहेंगे। गैस को धीमा रखें और धीमी गैस पर इसको भूनें जिससे ये जल ना पाए। हमने इसको अच्छी तरह से भून लिया है। अब ये कलर भी बदलने लगी है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। हमने khuskhus को एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम दूसरी कढ़ाई लेंगे और उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। एक चम्मच घी डालकर हम जो कटे हुए ड्राई फ्रूट हैं उनको इसमें रोस्ट कर लेंगे। हम इनको ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे। इस तरह से हमने इसको रोस्ट कर लिया है। अब हम इनको भी कढ़ाई में से निकाल लेंगे। हमने ड्राई फ्रूट को कढ़ाई में से निकाल लिया है।
इस तरह से हम इनको निकाल लेंगे और फिर हम इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। एक चम्मच घी डालकर हम इसमें खजूर डाल लेंगे। खजूर को हम दो तीन मिनट ही रोस्ट करेंगे, क्योंकि वो ज़्यादा रोस्ट होने से सूखा सूखा हो जाएगी। फिर उसके लड्डू या बर्फ़ी या रोल बनाने में दिक्कत आएगी, इसीलिए इसको हम दो मिनट ही भूनेंगे। दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें भुने हुए ड्राई फ्रूट डालेंगे। हमने इसमें भुने हुए ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं। अब हम इसमें एक चम्मच khuskhus डाल लेंगे और एक चम्मच इलायची पाउडर। इन सबको डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने सभी चीज़ डाल ली है। अब हम अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लेंगे और गैस को बंद कर देंगे। ज़्यादा देर तक हम इसको गैस पर नहीं रखेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको हम इसको सिल्वर फॉइल पर निकाल लेंगे या बटर पेपर पर निकाल लें। इसको ठंडा न होने दे, गरम गरम ही इसको रोल बनाए। इस तरह से हम इसको इसमें लपेट कर गरम गरम ही इसके रोल बनाएंगे और हाथों के घी लगाकर अच्छे से गोल गोल रोल बना लेंगे। इस तरह से हम इसका अच्छे से रोल बनाएंगे। अगर आपको मेरी ये मिठाई पसंद आए, आप like करें, share करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe करें और बनाकर देखें कैसी लगी आपको बताएं। इस तरह से हमने इसका रोल बनाकर तैयार कर लिया है। एक बराबर रोल बनाएं, गोलाई से लपेटते हुए इसको अच्छी तरह से हम बना लेंगे। इस तरह से दबा दबा कर गोलाई में बनाएं या आप चकोर भी बना सकते हैं। साइज आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसा रोल बनाते हैं। इस तरह से हमने इसका रोल अच्छे से बना लिया है। अब हम थोड़ा सा khuskhus लेंगे और उसको फैला लेंगे।
थोड़ा सा पिस्ता भी लेंगे, उसको बारीक बारीक करके दोनों चीज़ों को अच्छे से फैलाकर इसे रोल के चारों तरफ लगा लेंगे। हमने फैला लिया है। अब हम रोल को इस पर रखकर इस तरह से इसके ऊपर ऐसे घुमाएंगे, चारों तरफ लगकर तैयार हो जाएगा। अब ये रोल पर चारों तरफ लगकर तैयार हो गया है, अच्छी तरह से लग गया है। एक्स्ट्रा को हम एक तरफ हटा देंगे। हमने सबको एक तरफ हटा लिया है। अब हम सिल्वर फॉइल लेकर उसमें इसे लपेट लेंगे। अच्छी तरह से लपेट कर दोनों साइड के किनारों को अच्छे से बंद कर देंगे और हम इसे एक तरफ रख देंगे, या हम फ्रिज में भी इसको रख सकते हैं, लेकिन ये ऐसे ही रखने से एकदम टाइट हो जाएगा। फिर हम इसको कटिंग करेंगे। इस तरह से हमने रोल अच्छे से कर लिया है। या तो आप एक घंटा जल्दी हो तो एक घंटा फ्रिज में रख लें या ऐसे ही रख दें। अब हमने इसको निकाल लिया है, ये बनकर तैयार हो गया है। अब हम दोनों तरफ की साइड को थोड़ा-थोड़ा काट के हटा देंगे और इसके एक बराबर पीस कर लेंगे। पीस थोड़ा मोटा ही करें क्योंकि इसे काटने में दिक्कत आएगी, इसके अंदर भी ड्राई फ्रूट हैं। इस तरह से मोटा-मोटा काट लें। आप इसको गोल आकार दें। इस तरह से हमने सभी पूरे रोल को काट लिया है। एक एक करके हम ऐसे काट लेंगे और इनको हम एक गोल आकार दे देंगे। काटने में थोड़ी परेशानी होगी। इस तरह से सभी को हमने काट लिया है। अब हम इसको पूरे को काट कर एक प्लेट में लगा लेंगे। अब हम एक प्लेट लेंगे और उसमें इस तरह से इनको अच्छा सा आकार देकर प्लेट में इस तरह से लगा लेंगे। हमने सभी को प्लेट में लगा लिया है। प्लेट में आप अपनी पसंद से कैसे भी इसको लगा सकते हैं। ये sugarfree मिठाई है, ये Dubai की प्रसिद्ध मिठाई है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। शुगर के मरीज भी इसको खा सकते हैं। अब प्लेट लगकर तैयार हो गई है। अब हम आपको एक तोड़कर दिखाते हैं ये कितनी मुलायम बनी है।
तोड़ने से एकदम सॉफ्ट लग रही है। इस तरह से हमने आपको तोड़कर भी दिखा दिया है। अब हम इसको सर्व करेंगे। khajur ki mithai बनकर तैयार।